Dulhan Wahi Jo piya man bhaye.
कृपया ध्यान दें, ये video आपके मनोरंजन के लिए बनाया गया है, सो प्लीज़ इसे ज़्यादा सीरियसली ना लें।
इस सीन में मास्टर जी बच्चे का नाक पोंछ रहे हैं, इसका मतलब बच्चा रो रहा है। पर अगले सीन में जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो ये बच्चा तो हंस रहा है। और आप लोग ध्यान देंगे तो इसने तो कॉपी भी खोल ली, जबकि ये अभी-अभी यहाँ पे बैठा है।
कुछ भी।
इस सीन में यहाँ पे अचानक एक हेलीकॉप्टर की आवाज़ आने लगती है, जबकि यहाँ पे कोई हेलीकॉप्टर नहीं था। और ये यहाँ पे सिर्फ बैठेगा या फिर कुछ खाएगा भी, ये यहाँ पे कभी से बैठा हुआ है।
Um, it's it's tasty.
इस सीन में ये बोलती है कि इट्स टेस्टी, लेकिन क्या इसके फेस एक्सप्रेशन से ये लग रहा है कि वो टेस्टी होगा? और भाई ये इस फिल्म की सबसे बड़ी मिस्टेक है। यहाँ पे ये सारे आदमी खेसारी को ही क्यों देखते हैं? यहाँ पे साफ-साफ देखा जा सकता है कि पीछे कोई भी लड़की नहीं खड़ी है, लेकिन अगले ही सीन में यहाँ पे एक लड़की आ जाती है। यहाँ पे खेसारी के पापा का फोन आने के बाद तुरंत ये अपने दोस्त के घर पहुँच जाते हैं, लेकिन वहाँ पहुँचने के बाद ये क्यों बोलते हैं कि खेसारी सुबह ही फ़ोन किया था, जबकि खेसारी तो अभी कुछ सेकंड्स पहले ही फ़ोन किया है।
अबे साले।
इस सीन में साफ-साफ देखा जा सकता है कि काजल के पास एक फ़ोन है, लेकिन अगले सीन में जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो वो फ़ोन गायब हो जाता है। इस सीन में साफ-साफ देखा जा सकता है कि खेसारी के पीछे एक लड़की है और काजल के पीछे एक लड़का, लेकिन जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो वो दोनों तो पीछे से गायब हो जाते हैं। इस सीन में खेसारी को जब फ़ोन आता है तो इनके स्क्रीन पे साफ-साफ फ़ोन आता हुआ दिख रहा है, लेकिन काजल के स्क्रीन पे ये क्या चल रहा है?
Hi.
ये तो कोई वॉलपेपर लग रहा है।
कुछ भी।
इस सीन में आप लोग गेट को ज़रा ध्यान से देखिए, जब खेसारी घर के अंदर जा रहे होते हैं, लेकिन जब वो घर से बाहर आ रहे होते हैं तो ये तो पूरा गेट ही चेंज हो गया, क्योंकि ऐसा गेट तो यहाँ पे था ही नहीं। इसका मतलब खेसारी गए किसी और घर में और वापस किसी और घर से आ रहे हैं। इस सीन में ज़रा ध्यान से देखिए, खेसारी के आसपास और बगल में कोई भी आदमी नहीं है, लेकिन जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो यहाँ पे दो आदमी आ जाते हैं और एक ब्लैक कलर की कार भी आ जाती है। मतलब कुछ भी, ये बंदा आके इसे बोलता है कि मेरी रेडियो ठीक कर दो, लेकिन ये तो रेडियो है ही नहीं, ये तो एक टॉर्च है।
कुछ भी।
इस सीन में ज़रा आप लोग खेसारी के कपड़ों पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये लोग यहाँ से तुरंत ही निकल जाते हैं अपने दोस्त के घर, जबकि ये लोग कपड़ा भी नहीं चेंज करते हैं। पर फिर भी ये लोग जब घर जाते हैं तो इन दोनों का कपड़ा अपने आप ठीक हो जाता है। ये सीन काफ़ी बड़ी है। आप लोग देख सकते हैं कि ये आदमी कितना भी बीमार पड़ जाता है लेकिन हॉस्पिटल नहीं जाता है। गजब की दादागिरी है यार। इस सीन में साफ-साफ देखा जा सकता है कि खेसारी के घर पे कुछ अवार्ड्स और नोटबुक्स रखी हुई हैं, पर खेसारी को पढ़ने ही नहीं आता है तो फिर ये सब नोट्सबुक कौन ला के रखा है यहाँ पे। जब खेसारी के पास फोन आता है तो आप साफ-साफ देख सकते हैं कि इस पे नाम लिखा हुआ है, पर वहीं ये गौरी देख रही होती है और इनके पिताजी भी देखते हैं, तो फिर इन्हें पूछने की क्या ज़रूरत कि किसका फ़ोन आ रहा है। यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं कि नाम भी लिखा है दिया, तब तो इन सबको पता चल जाना चाहिए था, लेकिन नहीं भाई, फिल्म आगे कैसे बढ़ेगी। इस बैग में से एक लड़की का कपड़ा निकलता है, पर जब खेसारी लंदन से घर गए थे तो ये तो ये कपड़ा नहीं लेके गए थे, क्योंकि ये कपड़ा तो यहीं ये छोड़ दिए थे। आप लोग साफ-साफ देख सकते हैं। इस सीन में आप लोग साफ-साफ देख सकते हैं कि खेसारी के पीछे कोई भी लड़की नहीं है, लेकिन जब ये उतरते हैं तो इनकी पत्नी कहाँ से आ जाती है। ओ भाई यार, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि सारे लोग इन्हें देख क्यों रहे हैं यार, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है। क्या ये लोग लंदन में पहली बार इंडियन देख रहे हैं? जब ये यहाँ खड़ी होती हैं तो ये बगल की लाइट बंद होती है, लेकिन अगले सीन में ये अपने आप चालू हो जाती है और इनके हाथ में ये पट्टी कहाँ से आ गई और ये कटोरी भी यहाँ नहीं थी। मुझे लगता है कि खेसारी की बीवी के पास कोई जादुई शक्ति है। और उसके बाद ये सो जाती है, पर जब ये सोकर उठती हैं तो ये लाइट्स अपने आप ऑफ होती हैं। भाई यार, इस फिल्म में बहुत ज़्यादा दादागिरी है। अब भाई ये तुरंत उठकर पूजा करने लगती है। भाई यार कम से कम नहा तो लो। यहाँ पे जब खेसारी की बीवी खेसारी का पूजा कर रही होती है तब साफ-साफ देखा जा सकता है कि खेसारी ने अपने जूते निकाल रखे हैं, पर क्या खेसारी बिना जूते के यहाँ से चले जाते हैं, क्योंकि इन्होंने तो जूता पहना ही नहीं। मुझे लगता है ये जूते अपने बीवी के लिए छोड़ के गए हैं। भाई मैं बोल रहा था ना, इस फिल्म में बहुत दादागिरी है। अब देखो क्या कोई अपनी एक बीवी के साथ घर में दूसरी बीवी का फोटो लगा के घूम रहा है।
अबे साले।
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि खेसारी की बीवी ने केवल अपने दो कंगन ही निकाले हैं, पर जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो इनका चारों कंगन अपने आप निकल जाता है।
कुछ भी।
यहाँ से जब ये जा रही है तो जहाँ पे इसने कंगन रखा था वहाँ पे तो कंगन है ही नहीं। आई I mean mean, इसके जाने से पहले कंगन ही चोरी हो गया।
video अच्छी लगी तो video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइए।